फाइनली दोस्तों एक और बहुत ही ज़्यादा कमाल का वीडियो आप सभी के लिए लेके आ चुके हैं और आज हम सीखने वाले हैं कैसे अपने Samsung Galaxy M30s के अंदर आप काफ़ी इजीली जो है रोम को install कर सकते हो, stock rom को यहाँ पर flash कर सकते हो। अगर मैं आपको अभी बता दूं तो मैं अभी stock rom पे नहीं हूँ। जी हाँ दोस्तों, अगर मैं इसके अंदर आपको दिखाता हूँ अभी अबाउट में जाके यहाँ से, ठीक है, इसके अंदर मैं आप देख सकते हो अभी जो इंस्टॉल्ड है वो यहाँ पर फिलहाल जो है वो A50s की जो है रोम यहाँ पर इंस्टॉल्ड है, जिसके अंदर यहाँ पर जो हमको गैलेक्सी S20 के फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। तो कुछ इस तरीके से मिला जुला सा मिक्सचर है ये। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाके फटाफट से नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, उसको जाके देख सकते हो दोस्तों। तो आज दोस्तों हम सीखने वाले हैं कैसे काफी इजीली जो है आप अपनी stock rom को यहाँ पर install कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, stock rom जो कि बिल्कुल लेटेस्ट वाली है वही जो आज हम इसके अंदर install करने वाले हैं अपने Samsung Galaxy M30s के अंदर। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर कहीं पे भी Samsung Galaxy M30s का कहीं पे भी आपको नामो निशान नहीं दिख रहा है दोस्तों। फिलहाल थोड़ी देर में हम इसको यहाँ पर जो है install करने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हो अभी प्रिश OS installed है। तो बिना देरी किए दोस्तों यार, अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो का पर जरूर से लाइक कर लेना। इसके लिए दोस्तों आपको अपने लैपटॉप की सहायता चाहिए होगी जो कि मेरे पास है, और साथ ही में एक डेटा केबल चाहिए होगी और कुछ यहाँ पर डाउनलोड करनी होगी आपको फाइल्स, जिसका मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देने वाला हूँ। तो ये रही डाटा केबल जो कि मेरी ऑलरेडी कनेक्टेड है लैपटॉप से। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर इसको जो है स्विच ऑफ करना होगा। कुछ भी हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको, जस्ट अपने डिवाइस को स्विच ऑफ करना है। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपको एक बात और कहना चाहूँगा कि आपका जो bootloader है वो अनलॉक होना चाहिए, आपका डाउनलोड मोड पे आपको आना चाहिए कि कैसे जाते हैं। तो ये सारा प्रोसेस मैंने बता रखा है अपनी एक पिछली वीडियो के अंदर, तो उसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा किस तरीके से जो आप अपना bootloader जो है उसको अनलॉक कर सकते हैं। तो काफ़ी सिंपल से दोस्तों आपको यहाँ पर जो है अपने पावर बटन को दबाना है, स्विच ऑफ कर लेना है डिवाइस को। सबसे पहले हम यहाँ पर स्विच ऑफ कर लेते हैं डिवाइस को, और उसके बाद आपको कंप्यूटर स्क्रीन में भी लेके चलेंगे कि क्या कुछ करना है वहाँ पर भी बताएंगे आपको। तो जैसे कि दोस्तों देख सकते हो मैंने यहाँ पर जो अपने डिवाइस को बंद कर लिया। बंद करने के बाद दोस्तों आपको ये जो दोनों वॉल्यूम अप और पावर बटन है, सॉरी यहाँ पर पावर बटन को नहीं, वॉल्यूम अप और डाउन बटन को दोनों को एक साथ दबाना है। ये अप हो गया, ये डाउन हो गया। वॉल्यूम अप और डाउन को एक साथ दबाने के बाद दोस्तों आपको जो डेटा केबल है उसको आपको कुछ इस तरीके से अपने डिवाइस के अंदर डाल देना है। तो इस जैसे ही आप डालेंगे दोस्तों आपको यहाँ पर एक नई स्क्रीन खुलने को देखने को मिलेगी, यहाँ पर बिल्कुल एकदम अलग सी। यहाँ पर दोस्तों कुछ लिखी हुई है इंस्ट्रक्शन जिसको आप पढ़ सकते हो। यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों कि आपको वॉल्यूम अप बटन करना है कंटिन्यू के लिए, यहाँ पर डिवाइस को अनलॉक करने के लिए यहाँ पर डाउन बटन करना है। अगर आपका अनलॉक नहीं है तो आप यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं, नहीं तो मेरा तो यार पहले से अनलॉक का डिवाइस तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों आपकी कुछ इस तरीके की स्क्रीन जो है वो देखने को आपको मिलेगी दोस्तों, कुछ इसी तरीके का पूरा आपका इंटरफेस होने वाला है। अब चलते हैं यहाँ पर अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं कि क्या कुछ आपको आगे करना है दोस्तों।
तो कंप्यूटर स्क्रीन पे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे दोस्तों, आपको कुछ फाइल्स यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जिसमें होगी सबसे पहले हमारे यहाँ पर samsung के यूएसबी ड्राइवर और साथ ही में यहाँ पर हमको देखने को मिल जाएगी हमारी रोम जो कि है। ये दोनों फाइल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएंगे, जाके डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। इसी के साथ दोस्तों हमको एक और फाइल की सख्त ज़रूरत होगी जो कि हमारा odin. ये तीन फाइलों की हमको ज़रूरत होगी जिनकी मदद से दोस्तों हम यहाँ पर install कर पाएंगे या flash कर पाएंगे अपनी नई वाली रोम को। तो यहाँ पर ये Latest ROM है जिसका मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर इसको मैं एक नए फोल्डर के अंदर रख लेता हूँ ताकि आपको यहाँ पर कोई कंफ्यूजन ना हो। तो ये तीन फाइलें आपको चाहिए होगी दोस्तों। सबसे पहले आपको odin को यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हेयर कर लेना है या जैसे भी आप करना चाहें। मैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे यहाँ पर आप देख सकते हो odin का एक अलग से फोल्डर बन गया है। इसी तरीके से दोस्तों आपको अपने यूएसबी ड्राइवर्स हैं जो samsung के, ये यूनिवर्सल ड्राइवर आपको काफ़ी ईजिली मिल जाएंगे। इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा। तो यहाँ पर एक बार मैं चेक करना चाहूँगा कि ये फोल्डर के अंदर है। जी हाँ दोस्तों, तो मैं इसको भी यहाँ पर एक्सट्रैक्ट here करने वाला हूँ सिंपली कुछ इस तरीके से, और इसका भी एक फोल्डर हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद हमारी जो रोम है उसको भी हमको एक्सट्रैक्ट करना होगा, तो इसको भी हम यहाँ पर सिंपली कुछ इस तरीके से जो है एक्सट्रैक्ट यहाँ पर कर लेते हैं। दोस्तों इन सबको एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपको एक स्पेशल सॉफ्टवेयर की कभी-कभी ज़रूरत पड़ती है, अगर ये रार फॉर्मेट में होता है, अदरवाइज तो जिप फॉर्मेट में तो आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर विनर आर सॉफ्टवेयर का नाम है, अगर आपको नहीं पता है तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ। इसको आपको एक्सट्रैक्ट करने के लिए यहाँ पर सिंपली आप यहाँ पर कर सकते हैं extract to S M M thirty seven F जो भी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा टाइम हमको लगने वाला है और थोड़ा सा शोर यहाँ पर है दोस्तों, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे। नीचे गाड़ियाँ वगैरह चल रही है तो अभी शाम का टाइम हो रहा है, तो यहाँ पर हमको थोड़ा सा वेट करना होगा इसके एक्सट्रैक्ट होने का। फाइल दोस्तों हमारे यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर फटाफट से आप सबसे पहले यहाँ पर अपने जो ड्राइवर्स हैं उनको हम install कर लेते हैं। यहाँ पर आपको samsung के ड्राइवर्स देखने को मिल जाएंगे। इसी फोल्डर के अंदर ये वाले जो ड्राइवर्स हैं इनको सिंपली कुछ इस तरीके से install कर लेना है। डबल क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको येस करना है। ये कह रहा है कि भाई यहाँ पर हमारे जो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी आपके लिए यहाँ पर मैं नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको दिखा दूँ कि किस तरीके से इसको install करना होता है। काफ़ी सिंपल होता है दोस्तों, कुछ इस तरीके से जो काफ़ी इजीली ये install हो जाते हैं दोस्तों। ये ऑलरेडी मेरे डिवाइस के अंदर install थे, यानी मेरे कंप्यूटर के अंदर install थे। जब तक दोस्तों ये होती है तब तक हम एक काम और कर लेते हैं। यहाँ पर फटाफट से यहाँ पर हमारे जो फोल्डर के अंदर हमारे पास odin है, तो इसके अंदर हम डबल क्लिक कर लेंगे सिंपली कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर इसको ओके कर देंगे। आपके सामने कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो खुल जाएगा दोस्तों। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर काफ़ी इजीली इस तरीके से आपको यहाँ पर बूट लोडर पे क्लिक करना है, बूट लोडर पे, ठीक है, बी एल मतलब बूट लोडर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको वो फाइल ढूंढ लेनी है, न्यू फोल्डर जो हमारा है ना उसी के अंदर जाना है। मैं सिंपली उसी के अंदर जा रहा हूँ। यहाँ पर न्यू फोल्डर ये रहा और वो रहे हमारे तीनों एक्सट्रैक्टेड फाइल जो हमने यहाँ पर किए हुए हैं फोल्डर। इसके लिए हमको जाना होगा यहाँ पर S M M thirty S seven F वाले ये जो फोल्डर था बहुत बड़ा सा, इसके अंदर जाना है। सबसे पहले हमको यहाँ पर बी एल के अंदर बी एल वाला डाल देना है। जी हाँ दोस्तों, बी एल के अंदर हमने बी एल वाला डाल दिया, जैसे कि देख सकते हो आप। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एपी के अंदर भी सेम हमको ऐसे करना है, एपी के अंदर जाएंगे और फिर हमको यहाँ पर AP का भी जो है यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि इसके अंदर जो है यहाँ पर जो हमने एक्सट्रैक्ट किया फोल्डर, इसके अंदर ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। तो don't worry about that कि, कि आपको कहाँ से मिलेगा, ये इसी फोल्डर के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं यहाँ पर एपी थोड़ा सा टाइम लेता है दोस्तों, यहाँ पर आपको थोड़ा सा जो है यहाँ पर टाइम लगेगा। आपको ये नहीं सोचना कि ये जो है बंद हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर not responding लिखा आ रहा है, बट ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आपका जो है सिंपली यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है थोड़ी देर बाद जो है ये सॉल्व हो जाएगा इशू। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हो गया थोड़ी देर बाद, करीबन एक से डेढ़ मिनट का भी टाइम लग सकता है दोस्तों इसमें। तो चलते हैं यहाँ पर सीपी की तरफ। सीपी को भी हमको सिलेक्ट कर लेना कुछ इस तरीके से। सीपी भी काफ़ी इजीली जो है यहाँ पर install हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सीएससी भी देखने को मिलेगी दोस्तों। सीएससी की आपको यहाँ पर दो फाइल्स देखने को मिल सकती है, जिसके अंदर से हमको C S C O M C वाला ही उठा लेना है। होम वाला भी उठा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर जो है सिंपल सी एस सी वाला ही यूज़ करने वाला हूँ दोस्तों। तो ये सब कुछ यहाँ पर हो जाने के बाद देख सकते हो काफ़ी ईजिली हो गया। यहाँ पर यूज़र डाटा वाला उठाने की ज़रूरत है नहीं और वो हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल भी नहीं है। तो सिंपली कुछ इस तरीके से ये सारी फाइल्स हो गई हैं। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि ऑटो रिबूट होगा। अगर ऑटो रिबूट नहीं करना चाहते तो उसको अनटिक कर सकते हो। मैं फिलहाल यहाँ पर इसको ऑटो रिबूट पे ही छोड़ देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली कुछ इस तरीके से यहाँ पर स्टार्ट का जो बटन देखने को मिल रहा है उसको दबाना है, लेकिन उससे पहले ध्यान रहे आपका फ़ोन भी यहाँ पर जो है कनेक्ट रहना चाहिए दोस्तों। तो फटाफट से यहाँ पर स्टार्ट दबाता हूँ और स्टार्ट दबाते के साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है फटाफट से जो जितनी भी फाइल्स है वो install होना शुरू हो चुकी है, flash होना शुरू हो चुकी है दोस्तों। सो मेक श्योर दोस्तों आपको जो डेटा केबल से और यहाँ पर कंप्यूटर तक का कनेक्शन है वो यहाँ पर सिक्योर हो, उसके अंदर कोई भी यहाँ पर मतलब गलती से आप तोड़ मोड़ ना दो बीच में, नहीं तो ये प्रोसेस में दिक्कत आ सकती है और जिसकी वजह से आपका जो है फ़ोन भी यहाँ पर डिस्ट्रॉय हो सकता है दोस्तों। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर भी अगर फ़ोन स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर लिखा आ रहा है downloading do not turn off target. तो इस तरीके से आपको थोड़ी देर रखना और बैटरी यहाँ पर करीबन पचास परसेंट के आसपास ज़रूर से रख लेना दोस्तों इसको करने से पहले। अगर फ़ोन स्टार्ट नहीं हो रहा है, बूट लूप में आ गया है, तो उसके बारे में भी मैं लास्ट में बताने वाला हूँ कि लगातार बूट लूप हो रहा है तो क्या करना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए भी हम थोड़ी देर में बात में बात करते हैं, इसको हो जाने देते हैं पहले। तो जैसे कि दोस्तों हम देख सकते हो यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर पास लिखा आता है, पास लिखते ही दोस्तों आपने जो ये देख सकते हो अपना फ़ोन भी जो है स्टार्ट हो चुका है। इसको कर लेते हैं साइड में और अब यहाँ पर आप देख सकते हो Samsung Galaxy M thirty S का जो यहाँ पर official का लिखने लिखा आ रहा है और यहाँ पर एक वार्निंग भी आई थी जो कि यहाँ पर bootloader अनलॉक की वार्निंग है। उसके बाद दोस्तों आपका कुछ इस तरीके से होगा इंस्टॉलिंग सिस्टम अपडेट और ये सारी चीज़ें होने के बाद दोस्तों आपका पूरा सेटअप कंप्लीट होगा, थोड़ी देर ये काम करेगा। अब जो आप अपनी डेटा केबल को भी यहाँ पर रिमूव कर सकते हो। कंप्यूटर का हमारा काम यहीं पर समाप्त होता है दोस्तों। और देख सकते हो एक बार फ़ोन दोबारा से रीसेट यानी रीस्टार्ट हुआ है, रीसेट नहीं हुआ है, रीस्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो Samsung Galaxy M thirty S लिखा आ रहा है, नीचे लिखा आ रहा है पावर्ड by एंड्रॉइड, एंड्रॉइड टेन के साथ रन कर रहा है। इस टाइम पे Latest ROM है ये जो नवंबर के अंदर हमको अपडेट देखने को मिला था वो इसके अंदर install किया गया है दोस्तों। अभी फिलहाल देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर samsung की स्क्रीन आ रही है। तो दोस्तों ये वाला प्रोसेस जो है कंप्लीट हो जाने तो उसके बाद मैं बताता हूँ अगर आप बूट लूप बूट लूप में फंस गए तो कैसे निकलेंगे उससे, या कैसे जो है उस टाइम पर जो है आप डेटा केबल को लगाएंगे।
क्योंकि आपके पास ऑप्शन ही नहीं होगा, आप वॉल्यूम अप बटन और पावर बटन दबा के इसको डालने का कोई ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं होगा जब तक ये ऑफ नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं ऐसे करके डालूंगा और ऐसे बूट लूप में फंसा हुआ डिवाइस बार बार ही रीस्टार्ट हो रहा है बट हम कुछ नहीं कर पा रहे, ऑफ करने का हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तब क्या करेंगे? तब सिंपल केस ये है कि आपको यहाँ पर देख सकते हो अभी ये दबा रखा है मैंने, लेकिन यहाँ पर मैं इसको डाल भी दूंगा अभी तो यहाँ पर ये ना कुछ होने वाला है, यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला। तो इसी को यहाँ पर सॉल्व करने के लिए मैं आपको थोड़ी देर बाद बताने वाला हूँ कि किस तरीके से इसको सॉल्व करना होगा दोस्तों उस टाइम पे। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर इसके बूट हो जाने का। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो फ़ोन यहाँ पर जो है वो स्टार्ट हो चुका है, स्टार्टिंग एंड्रॉयड लिखा रहा है और सिंपली अब आपका फ़ोन यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आप सिंपली सेटअप कर सकते हो और इस तरीके से जो आपका फ़ोन यहाँ पर कम्प्लीटली जो है ऑन हो जाएगा। मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ अभी अबाउट में जाके कि samsung galaxy m30s ही है और कोई डिवाइस यहाँ पर नहीं है। कहीं आप सोचे यार कोई दूसरे डिवाइस के साथ खेल रहा है और हमें झूठा झूठा बता रहा है कुछ, ठीक है। तो वेट करते हैं यहाँ पर इसके पूरा सेटअप करने का, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हाँ ये एम थर्टी एस ही है। फाइनली दोस्तों हमारा फ़ोन यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पर सेटिंग के अंदर चलते हैं और काफ़ी टाइम के इंतज़ार के बाद यार Samsung Galaxy M30s आपके सामने है। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से कि यहाँ पर Samsung Galaxy M30s ही है। मैं यहाँ पर चलता हूँ आपको सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन की तरफ लेकर के। वन you I core two point zero यहाँ पर देखने को मिल रहा है, एंड्रॉइड टेन बेस देखने को मिल रहा है, जिसकी मैंने आपको बताया था दोस्तों। और यहाँ पर वन नवंबर के सिक्योरिटी पैच देखने को आपको मिल जा रहे हैं। तो ये बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट यहाँ पर आपको देखने को मिल गया है, जिसको आप यहाँ पर flash कर पाए दोस्तों इसी की मदद से। सो I hope दोस्तों आपकी इस वीडियो ने थोड़ी सी भी help की होगी। अगर की है तो यार प्लीज़ यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को यहाँ पर ज़रूर से लाइक कर लेना। लेकिन रुकिए, मैंने आपको कहा था कि मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अगर आप बूट लूप में फंसे तो कैसे आप डाउनलोड मोड पे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो डाउनलोड मोड पे जाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है दोस्तों। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैं रीस्टार्ट कर दे रहा हूँ डिवाइस को, ठीक है। देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर वॉल्यूम अप और पावर बटन को एक साथ दबाना। आप देखिए फ़ोन खुलेगा लेकिन मैं इसको खुलने नहीं दूंगा, ठीक है। यहाँ पर Samsung Galaxy M30s आ गया। Volume up and power button को एक साथ दबाया हुआ है मैंने अभी, ठीक है। तीन फिंगर रख लीजिए, एक दो यहाँ रख लीजिए, एक यहाँ पर रख लीजिए। पहले वॉल्यूम अप और पावर, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को एक साथ दबाना है, दबा के रखिएगा, ठीक है। और जैसे यहाँ पर फ़ोन स्विच ऑफ होता है, यहाँ पर ये दबा के आपको इस तरीके से ऐसे घुसेड़ देना है और बस आपका फ़ोन यहाँ पर स्टार्ट हो गया। यानी जैसी ब्लैंक होगी आपकी स्क्रीन, आपको जस्ट वॉल्यूम और पावर बटन को दबाना है और यहाँ से यूएसबी को अंदर डाल देना है। मैं एक बारी फिर से आपको दिखाता हूँ दोस्तों, यहाँ पर डाउन बटन दबा के यहाँ पर रीस्टार्ट हो रहा है डिवाइस अभी। या तो एक तरीका यह है दोस्तों कि आप यहाँ पर बैटरी खत्म हो जाए और उसके बाद रीस्टार्ट कर लो, ठीक है। तो अब यहाँ पर फिर से मैं ये इसी को प्रोसेस को फॉलो कर रहा हूँ। यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन और पावर बटन को एक साथ दबा रहा हूँ, ठीक है।
अब यहाँ पर जो है बंद होएगा डिवाइस, आपको ये वाली उंगली रखनी है और इसको यहाँ पर इस तरीके से घुसा देना है। देखिए मेरा मिस हो गया, ठीक है, मैं एक बार फिर से आपको करके दिखाता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों जैसे ही बंद होता है आपको यहाँ पर इस तरीके से घुसेड़ देना है और यहाँ पर इन दोनों को पहले वॉल्यूम प्रेस करने हैं, आपको वॉल्यूम अप और डाउन बटन को प्रेस करना है, उसके बाद डायरेक्ट आपको उसको घुसेड़ देना है जैसे ही स्क्रीन बंद होती है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर डाउनलोड मोड पे चले जाएंगे। I hope आपको ये वाली ट्रिक जो है पसंद आई होगी। अगर आपको नहीं पता थी तो यहाँ पता चल गई है यहाँ पर, या फिर आपके पास दो ही तरीके होते हैं, एक बारी या फिर आप बैटरी निकाल दो या फिर बैटरी नहीं निकाल सकते हो तो भैया एक दूसरा तरीका होता है कि पूरी तरीके से फ़ोन को यहाँ पर बैटरी ख़त्म कर दो। लेकिन उसमें रिस्क ये होता है दोस्तों कि शायद आपकी जो है फ़ोन यहाँ पर कभी दोबारा स्टार्ट ही ना हो चार्जिंग पे लगाने के बाद भी। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके की भी कंडीशन कभी-कभी हो जाती है। अगर ये वाली कंडीशन से आपको बाहर निकलना है तो यहाँ पर वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को एक साथ दबाइएगा, आपकी ये वाली कंडीशन से जो आप बाहर आ जाएंगे दोस्तों। सो अगेन से दोस्तों एक बार आपको बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को जरूर से लाइक कर लेना, कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे एक और फ्रेश जानदार वीडियो के साथ। Bye bye.